Hello student, welcome back in class tenth computer video. आज हम सेशन टू मैनेजिंग हेडर के बारे में जानेंगे। इससे पहले हमने पैराग्राफ लेआउट के बारे में डिस्कस किया हुआ था। आज हम मैनेजिंग हेडर और सेशन थ्री मैनेजिंग फुटर के बारे में जानेंगे। पहले ये जान लेते हैं हेडर होता क्या। तो हेडर आर टेक्स्ट और images included at the top of the page. ठीक है, तो वह हेडर या टेक्स्ट या इमेज या नंबर्स होते हैं जो कि किसी पेज के टॉप पे शो करते हैं। हेडर का मतलब ही होता है टॉप। जैसे यहाँ देखिए एक एग्जांपल दिया हुआ है, यहाँ पे application from January, sorry application from June 2012 header format है। आपको मैं एक एग्जांपल और जैसे इस बुक से जैसे पढ़ा रहा हूँ इसका मैं हेडर दिखाना चाहूँगा। इसमें हेडर कहाँ है, देखिए बुक के पहले पेज पे, सॉरी सबसे ऊपर आ जाते हैं। यहाँ देखिए यूनिट थ्री लिखा हुआ, यह हेडर पार्ट है इस बुक का। तो हेडर वो एलिमेंट्स होता है जो कि हम हेड किसी भी डॉक्यूमेंट के हेड पे शो करते हैं और एक बार जो हेडर हम अप्लाई कर देते हैं वो सभी पेजेस के लिए अप्लाई हो जाता है। यानी यूनिट थ्री है, जितने भी यूनिट थ्री से रिलेटेड पेजेज होंगे सब पे यूनिट थ्री होगा। जैसे मैं दिखाना चाहूँगा आपको, इस पेज पे ही है। नेक्स्ट पेज पे आप चलेंगे, सॉरी यहाँ पे नेक्स्ट पेज देखिए यहाँ पे भी यूनिट थ्री दिया हुआ है, तो यहाँ पे भी आप देख पाएंगे। तो ये हेडर वो एलिमेंट्स होता है जो कि किसी भी डॉक्यूमेंट के हेड पे शो करता है। ये इंक्लूड करता है टाइटल, इसके अंदर हम क्या लिख सकते हैं, टाइटल लिख सकते हैं, पेज नंबर लिख सकते हैं, पेज नंबर या डॉक्यूमेंट हेडिंग एसेट्रा, जो भी चीज़ें लिखना चाहें उस डॉक्यूमेंट से रिलेटेड जो हम चाहते हैं कि हर एक पेज के ऊपर दिखे। अब ये देख लेते हैं कैसे हम हेडर इंसर्ट करेंगे। तो सबसे पहले हम एम एस वर्ड ओपन करेंगे, उसके बाद यह जो इंटरफेस शो करेगा इसको मैं बड़ा करने की कोशिश कर रहा हूँ और जाके आपको दिखे। हम्म। अब देखिए यह रिबन ओपन होगा जब हम word M S Word open करेंगे, क्लिक करेंगे इंसर्ट टैब पे। किस पे, इंसर्ट टैब। देखिए यहाँ दिया भी हुआ है। इंसर्ट टैब में अब आएंगे हेडर एंड फुटर सेक्शन पे। देखिए हेडर एंड फुटर सेक्शन, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे हेडर पे। किस पे क्लिक करेंगे, हेडर पे। एक देखिए यहाँ पे मेनू है ये, जैसे हम क्लिक करेंगे हेडर पे, हेडर अपीयर हो जाता है। और हम डिफरेंट फॉर्मेट ऑफ हेडर चाहते हैं तो इस छोटे मेनू पे क्लिक करते हैं और जब क्लिक करेंगे तो कुछ ऐसा ओपन होगा। यह आपका देखिए फिगर शो कर रहा है। अभी आप देखिए डिफरेंट स्टाइल हेडर के दिए हुए हैं, आप पहला भी चूज कर सकते हैं, फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ, कई टाइप दिए हेडर के। तो जिस फॉर्मेट में हम हेडर को इंसर्ट करना चाहते हैं उस फॉर्मेट को हम सेलेक्ट करते हैं और अपनी इंफॉर्मेशन को इंसर्ट कर देते हैं। चाहे हम टाइटल लिखना चाहें, पेज नंबर लिखना चाहें, ठीक है, या कोई हेडिंग देना चाहें, जो भी चीज़ें हम देना चाह रहे हैं उसे हम इंसर्ट कर देते हैं। अब चाहें तो हम नंबरिंग वगैरह को चेंज भी कर सकते हैं। तो एक बार पहले इसके स्टेप को जान लेते हैं हेडर इंसर्ट करने के। सबसे पहले करेंगे हम स्टार्ट, फिर ऑल प्रोग्राम, फिर यह M S office, M S office, फिर एम एस वर्ड। ये तो हम पहले जान रहे हैं कैसे हम ओपन करेंगे। यह हो गया स्टेप ओपन करने का। अब हेडर कैसे इंसर्ट करेंगे इसके स्टेप को देख लेते हैं। तो सबसे पहले करेंगे इंसर्ट टैब पे click, then header and footer section, header and footer section पे जाएंगे हम। फुटर सेक्शन साफ से दिख नहीं रहा, मैं इसलिए बोल रहा हूँ साथ में आपको। फुटर सेक्शन, फिर किस पे क्लिक करेंगे, एट लास्ट हेडर पे। एट लास्ट हम हेडर पे क्लिक करेंगे और हमारा हेडर इंसर्ट हो जाएगा पेज पे। इसका आपको याद कर लीजिएगा। सबसे पहले इंसर्ट टैब, पहले हम ओपन करेंगे एम एस वर्ड, फिर इंसर्ट टैब पे क्लिक करेंगे, फिर हेडर एंड फुटर सेक्शन जाएंगे जहाँ पे हेडर पे क्लिक करेंगे और हेडर हमारा इंसर्ट हो जाएगा। तो यह है। हम चाहें तो नंबर के अलग अलग फॉर्मेट को इस्तेमाल कर सकते हैं। तो क्लिक करेंगे नंबर फॉर्मेट पे, देखिए यहाँ पे डिफरेंट फॉर्मेट हैं, जो भी हम हेडर नंबर फॉर्मेट हेडर में डालना चाहते हैं वो नंबर फॉर्मेट यहाँ से हम सेलेक्ट कर लेंगे और इंसर्ट कर लेंगे। तो हेडर सेक्शन में साथ ही साथ हम लोग इसके साथ डेट एंड टाइम भी इंसर्ट कर सकते हैं कि हमने डॉक्यूमेंट को कब क्रिएट किया। लेकिन एक चीज़ याद रखिएगा, डेट एंड टाइम वही इंसर्ट होगा जो हमारा कंप्यूटर शो कर रहा होगा। तो इंसर्ट करने से पहले हम लोग अपने कंप्यूटर के डेट एंड टाइम सेक्शन में जाकर उसे अपडेट कर लेंगे। तो फिलहाल हेडर सेक्शन में इतना ही। नेक्स्ट में आते हैं, यह आपका एक्टिविटी है, सॉरी असेसमेंट, आप लोग सॉल्व कर लेंगे। इसमें क्वेश्चन वन है, list any five item that can be added header area. अब आ जाते हैं नेक्स्ट, फुटर, मैनेजिंग फुटर। जैसा मैंने आपको बताया हेडर के केस में इन द सेम थिंग है फुटर, और हेडर और फुटर में अंतर क्या है, जैसे मैंने आपको दिखाया है हेडर टॉप पे शो करता है और फुटर एट द बॉटम. मैं दिखाना चाहूँगा इसमें, देखिए जैसे यहाँ पे यह हेडर शो कर रहा है, ये नेक्स्ट पेज का है, सॉरी थोड़ा सा इसको हम सही कर लेते हैं। अब देखिए यह है आपका हेडर जो कि नेक्स्ट पेज का शो कर रहा है और यह है फुटर। यहाँ पर लिखा हुआ है information technology page number 125। यह हो गया फुटर। तो फुटर भी सेम एलिमेंट्स आप जो भी चीज़ें करना चाहें, जैसे क्लिप आर्ट इसमें ऐड कर सकते हैं, डेट एंड टाइम कर सकते हैं, पेज नंबर और कोई भी टाइटल या कोई वर्ड आप ऐड करना चाहें ऐड कर सकते हैं, सेम एज जैसे आप हेडर में ऐड करते हैं। बस अंतर ये होता है कि जो फुटर होता है वह बॉटम में होता है और हेडर कहाँ पे होता है, टॉप पे। जैसे फुटर है, यहाँ पे फुटर हो गया और हेडर एट टॉप है, टॉप पे हेडर है। तो फुटर क्या है, तो footer are the text और image including at the bottom of the page and may repeat in all pages of the document. Repeat करता है। अब कैसे हम इंसर्ट करेंगे इसे भी देख लेते हैं। जैसे मैंने अभी बताया, click on insert tab ribbon, click on footer in header and footer group as shown below. जैसे आप देखिए वही सेम है, सेम रिबन है। पहले पे हम लोग हेडर पे क्लिक किए होते हैं फर्स्ट स्टेप में। अब ये फुटर ऐड करने के लिए हम फुटर पे क्लिक करेंगे। फुटर क्लिक करेंगे, सेम फुटर ऐड हो जाएगा। फुटर के डिफरेंट फॉर्मेट को चाहते हैं तो हम यहाँ पर देखिए छोटा सा मेनू है जो यह, इस पर क्लिक करते हैं तो डिफरेंट इसके फॉर्मेट ओपन हो जाएंगे। जिस फॉर्मेट में आप फुटर ऐड करना चाहें आप ऐड कर सकते हैं। तो फिलहाल के लिए इस सेशन में इतना ही। अब नेक्स्ट सेशन में हम लोग जानेंगे, हाँ मैनेजिंग स्टाइल होगा। मैनेजिंग स्टाइल है नेक्स्ट में। ये आपका असेसमेंट है, वन एंड टू सॉल्व कर लेंगे आप लोग। और एक चीज़ और कि आप लोग इंपॉर्टेंट टॉपिक जैसे what is header, what is footer या जो भी चीज़ें मैं पढ़ा रहा हूँ इंपॉर्टेंट टॉपिक, इस वीडियो में नोट्स देखकर आप बना लीजिएगा। और आपको यह मेरा वीडियो अच्छा लगे लगा हो तो आप इसे लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching.